Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है PROBABILITY, जो कि मैथ्स का एक पार्ट है, और आज हम करने जा रहे हैं इसमें पार्ट 2 कंसेप्ट्स ऑफ डाइस। ये वाला पार्ट पूरी PROBABILITY का सबसे इजी पार्ट है। तो शुरू करते हैं हमारा आज का पार्ट। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। JKSSB क्लास 4 के मैथमेटिक्स के जितने भी टॉपिक्स होंगे वो सब आपको मिल जाएंगे इस प्लेलिस्ट में, JKSSB क्लास 4 मैथमेटिक्स। आप Quant Study की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और आपको वहाँ इस नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें आपको मैथ्स के सारे टॉपिक्स मिलेंगे। तो शुरू करने से पहले कल का जो हमने पार्ट किया था जिसमें हमने कॉइन्स के बारे में पढ़ा था, उसका एक क्वेश्चन दिया है। थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, पर इस क्वेश्चन को अगर आपने सॉल्व कर लिया तो आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एक बार इसे खुद ट्राई कीजिए, चीटिंग मत करना, नीचे सॉल्यूशन मत देखना, पहले खुद सॉल्व करो, उसके बाद मैं आपको सॉल्यूशन भी एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो को पॉज करो और फटाफट से इसे सॉल्व करने की कोशिश करो।
अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन। उन्होंने कहा क्वेश्चन में कि छः सिक्के उछाले गए, अब हमें बताओ उसमें से एट मोस्ट यानी ज़्यादा से ज़्यादा टू हेड्स आने की क्या PROBABILITY है। तो ज़्यादा से ज़्यादा टू हेड्स है तो मैंने आपको बताया एट मोस्ट यानी मैक्सिमम, मैक्सिमम यानी टू जो है वो अपर लिमिट है, ज़ीरो वन टू इतने हेड्स पे हमें कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। तो शुरू करते हैं हमारा टू हेड्स से ही, ठीक है। अब देखिए PROBABILITY में डिनोमिनेटर क्या होगा, two raised to power six. Two है कॉइन्स के फेसेस और रेज्ड टू पावर सिक्स क्यों आया, क्योंकि छः सिक्के हैं, तो एन आ गया इसमें सिक्स, तो टू रेज्ड पावर एन वाले फॉर्मूले के हिसाब से टू रेज्ड पावर सिक्स आ गया हमारा डिनोमिनेटर PROBABILITY वाली इक्वेशन का, तो हमारा डिनोमिनेटर आ गया सिक्सटी फोर। अब हमें न्यूमिनेटर पे ही काम करना है और न्यूमिनेटर में क्या होता है, इवेंट्स होते हैं, नंबर ऑफ इवेंट्स होते हैं। तो अब हम काम करेंगे नंबर ऑफ इवेंट्स पे। नंबर ऑफ इवेंट्स कैसे आने हैं, हमें कहा है एट मोस्ट टू हेड्स, तो शुरुआत भी हम टू हेड्स से ही कर लेते हैं। अगर आपने छः सिक्के फेंके, आपको दो पे हेड्स दिख रहा है, तो बाकी चार पे क्या दिख रहा होगा, टेल्स। तो टू हेड्स फोर टेल्स आ गई पहला, फिर आ गया अब एट मोस्ट कहा हुआ है ना, अब टू से हम डिक्रीज करते जाएंगे कब तक, जब तक जीरो नहीं आ जाता। तो टू हेड्स फोर टेल्स हो गया। अब हम आएंगे वन हेड फाइव टेल्स पे, फिर हम आएंगे zero head and six tails पे, ठीक है। अब इस पे फैक्टोरियल वाला मेथड लगेगा। मैंने आपको बताया था कि नंबर ऑफ इवेंट्स में भी एक न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर आता है। तो न्यूमिनेटर में क्या होता है, न्यूमिनेटर में तो टोटल होता है कि कितने सिक्के फेंके गए थे। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल करवाई थी एट कॉइन्स की, तो उसमें न्यूमिनेटर में एट फैक्टोरियल आ रहा था। अगर इसमें सिक्स कॉइन्स उछाले गए हैं तो इसमें न्यूमिनेटर में सिक्स फैक्टोरियल ही आएगा। अब बात करते हैं डिनोमिनेटर की, नंबर ऑफ इवेंट्स के डिनोमिनेटर की, PROBABILITY के नहीं, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, नंबर ऑफ इवेंट्स हैं ये, नंबर ऑफ इवेंट्स के डिनोमिनेटर की। तो नंबर ऑफ इवेंट्स में डिनोमिनेटर में क्या आता था, वो चीज़ जो रिपीट हो रही है। हमारा पहला वाला पार्ट कह रहा है कि दो हेड रिपीट हो रहे हैं और चार टेल्स रिपीट हो रहे हैं, तो हमने डिनोमिनेटर में लिख लिया टू फैक्टोरियल दो हेड्स के लिए इंटू फोर फैक्टोरियल लिख लिया फोर टेल्स के लिए। सिमिलरली नेक्स्ट पार्ट पे आए, न्यूमिनेटर में तो सिक्स फैक्टोरियल ही आएगा। अब डिनोमिनेटर के लिए कह रहे हैं कि एक हेड है और पांच टेल रिपीट हो रहे हैं, तो एक हेड के लिए हमने वन फैक्टोरियल लगा दिया और पांच टेल्स के लिए हमने फाइव फैक्टोरियल लगा दिया, ठीक है। सिमिलरली थर्ड पार्ट में आते हैं, न्यूमिनेटर में तो सिक्स फैक्टोरियल ही आएगा और डिनोमिनेटर की अगर हम बात करें तो छः टेल्स हैं और छः के छः टेल्स रिपीट हो रहे हैं, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा six factorial. Number of events के न्यूमिनेटर में आता है कि कितने कॉइन्स उछाले गए हैं उनका फैक्टोरियल, और नंबर ऑफ इवेंट्स के डिनोमिनेटर में आता है कि कौन-कौन सी चीज़ रिपीट हो रही है उनका फैक्टोरियल। नंबर ऑफ इवेंट्स अलग चीज़ है, PROBABILITY ऑफ इवेंट्स अलग चीज़ है। PROBABILITY ऑफ इवेंट्स के न्यूमिनेटर में आता है नंबर ऑफ इवेंट्स, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, और PROBABILITY ऑफ इवेंट के डिनोमिनेटर में आता है टोटल आउटकम, जो कि था two raise to power six, जो हमने सबसे ऊपर निकाला। तो two head four tail, one head five tail, zero head six tail, इसको जब हमने फैक्टोरियल के फॉर्म में लिख के सॉल्व किया तो हमारे पास नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए ट्वेंटी टू। पर उन्होंने क्वेश्चन में नंबर ऑफ इवेंट्स नहीं पूछे, उन्होंने क्वेश्चन में पूछे हैं कि इसकी PROBABILITY क्या होगी। तो PROBABILITY कैसे आएगी, जब हम नंबर ऑफ इवेंट्स को टोटल आउटकम से डिवाइड कर देंगे तो PROBABILITY ऑफ इवेंट्स आ गई ट्वेंटी टू बाई सिक्सटी फोर, जिसको हमने और रिड्यूस किया तो हमारा फाइनल आंसर आ गया इलेवन बाई थर्टी टू। अब आते हैं आज के पार्ट पे जो कि रिलेटेड था डाइस से। डाइस में कुछ क्वेश्चन नहीं आते, डाइस में क्वेश्चंस आते हैं नॉर्मल से, जैसे दो डाई हमने उछाली हैं तो उनके ऊपर जो फेसेस में जो छह फेसेस होते हैं ना, उनमें से सबसे ऊपर जो हमें फेस दिखता है हम उसी नंबर को काउंट करते हैं। तो उन फेसेस पे दोनों डाइस के मिला के सम क्या आ रहा है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो ये भी हम करेंगे। सबसे पहले हम वही चीज़ देखते हैं जो हमने कॉइन्स वाले पार्ट में देखी थी कि नंबर ऑफ फेसेस कितने होते हैं, सिक्स, उसमें कितने होते थे, टू। अब टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स जो कि PROBABILITY ऑफ इवेंट का डिनोमिनेटर होता है वो कॉइन्स के केस में कितना होता था, टू रेज्ड पावर एन, जहां टू होते थे कॉइन्स के फेस और एन होते थे नंबर ऑफ कॉइन्स। सेम चीज यहीं अप्लाई होगी। टोटल आउटकम्स इसमें क्या होंगे डाइस के केस में, six raised to power N. Six क्यों आया इधर, क्योंकि एक डाइस के सिक्स फेसेस होते हैं। इसीलिए मैंने आपको कॉइन्स वाले पार्ट में ही एक्सप्लेन कर दिया था कि टू क्यों आया। वैसे ही चीज़ को अगर आप याद रखोगे, अगर आप रटोगे नहीं, अगर आप कंसेप्ट याद रखोगे कि कौन सी चीज़ क्यों आई, तो आपको ये चीज़ भी याद हो जाएगी कि डाइस के केस में six raise to power N total number of outcomes क्यों है, क्योंकि डाइस के छः फेसेस होते हैं और एन तो ऑब्वियसली नंबर ऑफ डाइस होंगे जितने भी हम उछालेंगे, वो क्वेश्चन क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा।
अब बात करते हैं जो मैंने आपको कही कि सम के बेस पे क्वेश्चन आते हैं कि हमने दो डाइस उछाले, उनके जो टॉप के फेसेस है उनका सम ये है या वो है, वो क्या है, तो कितने आउटकम्स हो सकते हैं। तो अब मैं आपको बता देता हूँ उन आउटकम्स को याद करने के लिए एक स्पेशल कर्व है जिसको हम कहते हैं यू कर्व। ठीक है, लेफ्ट साइड और राइट साइड पे हमने लिखे हैं कि सम क्या आ सकते हैं दो डाइस को उछालने पर। ये सिर्फ दो डाइस के लिए ही एप्लीकेबल है, ये तीन डाइस के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, तो लेफ्ट साइड और राइट साइड पे हमने लिखा है कि सम क्या क्या आ सकते हैं। मिनिमम सम आएगा दो, क्यों? क्योंकि जब आप दो डाइस उछालोगे, अगर दोनों पे एक एक भी आ रहा है ऊपर के फेस पे, तो मिनिमम सम होगा दो, one plus one equals to two. वैसे ही मैक्सिमम आएगा ट्वेल्व, क्यों? क्योंकि छः छः होती है दोनों डाइस की मैक्सिमम वैल्यू। पहले डाइस पे भी छः आ रहा है, दूसरे डाइस पे भी छः आ रहा है, दोनों को आप एड अप करोगे तो ट्वेल्व आएगा ना उनका सम। तो मिनिमम आएगा टू, मैक्सिमम आएगा ट्वेल्व। अब हम बात करते हैं कि कौन सा सम आएगा तो उसके आने के टोटल कितने आउटकम्स हो सकते हैं, यानी कि कितने ऐसे केसेस होंगे कि वो वाला सम आ सकता है। अब जैसे कि टू आएगा, टू कब आएगा? जब पहले डाइस पे भी एक होगा, दूसरे डाइस पे भी एक होगा, दोनों डाइस पे एक एक है तो आपको टू दिख रहा है। ठीक है, फिर सम अगर हमारा थ्री आ रहा है तो ये कैसे हो सकता है? इसके दो अकरेंस आ सकती हैं। कैसे? पहले डाइस पे एक आ रहा है, दूसरे डाइस पे दो आ रहे हैं। सिमिलरली पहले डाइस पे अगर दो आ रहा है और दूसरे डाइस पे एक आ रहा है, तब भी तो दोनों का सम तीन ही बन रहा है। तो दो ऐसे इवेंट्स हैं जिस पे सम तीन आ सकता है। ये जो अकरेंस है ये नंबर ऑफ इवेंट्स ही हैं। ठीक है, जैसे हम कॉइन्स के केस में फैक्टोरियल वगैरह डाल के निकालते थे ना, इसमें हम सीधा यू कर्व के थ्रू ही रट लेंगे कि जो सम आ रहा है उसके नंबर ऑफ इवेंट्स क्या हो सकते हैं। वैसे ही अगर सम हमारा आ रहा है फोर तो उसके नंबर ऑफ इवेंट्स होंगे थ्री, फाइव के होंगे फोर, सिक्स के होंगे फाइव और सेवन के होंगे सिक्स। अब इसे याद करने के लिए भी एक मैं आपको ट्रिक सिखा देता हूँ। इसको याद करने की ट्रिक क्या है, ये जो हमने अकरेंस लिखी यानी कि नंबर ऑफ इवेंट्स लिखे सेंटर में, इसके लेफ्ट साइड पे जितने भी सम आएंगे उसकी ट्रिक ये है,
लेफ्ट साइड पर जितने भी सम दिए होंगे उसमें से अगर आप एक माइनस कर लोगे तो आपके नंबर ऑफ इवेंट्स आ जाएंगे। ठीक है, आपको बस इतना याद रखना है कि लेफ्ट साइड पे रेंज है सेवन तक की और राइट साइड की रेंज आ जाती है सेवन से लेके ट्वेल्व तक की। दोनों रेंजेस के लिए अलग-अलग ट्रिक्स हैं, यानी कि अगर आपका सम टू से लेके सेवन के बीच होगा तो आपने क्या ट्रिक लगानी है नंबर ऑफ इवेंट्स निकालने के लिए, और अगर आपका सम सेवन से लेके ट्वेल्व के बीच होगा तो आपने क्या ट्रिक लगानी है। तो यू कर्व के राइट पोर्शन में अगर हम आएँ तो हम देख सकते हैं कि यू कर्व के राइट पोर्शन में जो हमें सम दिया गया होगा उस सम को अगर हम थर्टीन से माइनस कर लें तो हमारा नंबर ऑफ इवेंट्स आ जाएगा। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, यू कर्व के लेफ्ट साइड में जितने भी सम दिए होंगे, फॉर एग्जांपल आपको कहा है कि, अ, हमने दो डाइस उछाले, अब उसमें सम आना चाहिए चार, तो बताओ कि कितने ऐसी PROBABILITY है कि कितने ऐसे इवेंट्स होंगे जिसमें सम आएगा चार। तो हमें पता है कि यू कर्व में लेफ्ट साइड की रेंज थी टू से लेके सेवन तक की और चार उस रेंज में फॉलो करता है, यानी कि हम नंबर ऑफ इवेंट्स कैसे निकालेंगे, सम माइनस वन, सम है हमारा चार,
चार में से हम एक माइनस कर देंगे, हमारा नंबर ऑफ इवेंट्स आ जाएंगे तीन, ठीक है। ये आया यू कर्व का left side. Similarly U curve के राइट साइड में अगर आपको कहा होगा कि दो डाइस उछाले, अब हमें बताओ कि PROBABILITY आनी चाहिए कि जो दो डाइस पे सम आ रहा है वो होना चाहिए इलेवन। अब हमें पता है जो इलेवन जो ये क्वेश्चन डिमांड कर रहा है, जो सम है हमारा इलेवन का, ये यू कर्व के लेफ्ट साइड पे तो हरगिज़ नहीं आता, ये यू कर्व के राइट साइड पे आता है क्योंकि ये सेवन से लेके ट्वेल्व की रेंज में फॉल करता है। तो यू कर्व के राइट साइड वाली ट्रिक क्या थी कि हम थर्टीन से सम को ही माइनस कर देंगे जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि सम आना चाहिए इलेवन, जब हमने थर्टीन से इलेवन माइनस कर दिए तो हमारे नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए टू, तो PROBABILITY ऑफ इवेंट का हमारे पास न्यूमिनेटर तो आ गया और डिनोमिनेटर तो आपको पता ही है कि टू डाइस उछालें तो सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। अब मैं आपको ये चीज़ क्वेश्चन में करके समझाता हूँ, ठीक है। तो ये रहा पहला question, find the PROBABILITY of getting a sum of four on throwing a pair of dice. जो चीज़ मैंने आपको एग्जाम्पल में समझाई वही चीज़ हमारा पहला क्वेश्चन आ गया। तो हमें पता है कि हमारे यू कर्व के लेफ्ट साइड में सम की रेंज क्या थी, टू से लेके सेवन, और फोर जो है वो उस रेंज में फॉल करता है, है ना। तो इसमें क्या लगेगा हमारा ट्रिक, इसमें लगेगी अकरेंस, यानी कि नंबर ऑफ इवेंट्स होंगे सम माइनस वन। क्यों? क्योंकि ये यू कर्व की लेफ्ट वाली साइड आ रहा है, ठीक है। तो सम माइनस वन जब हम लगाएंगे तो फोर माइनस वन आ गया हमारे पास थ्री, नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए हमारे पास थ्री, और ये चीज़ तो हमें पता ही है कि टोटल आउटकम कैसे आएगा। टोटल आउटकम होगा six raise to power N. Six हमारे पास है, एन क्या होगा टू, क्योंकि हमने दो डाइस फेंके, तो हमारा आउटकम आ गया थर्टी सिक्स। अब हमारे पास PROBABILITY ऑफ इवेंट का न्यूमिनेटर भी है, डिनोमिनेटर भी है, तो हमारा PROBABILITY ऑफ इवेंट आ गया three by thirty six which is one by twelve. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा क्वेश्चन कह रहा है find the PROBABILITY of getting a sum of perfect square. ये परफेक्ट नहीं है, ये परफेक्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है find the PROBABILITY of getting a sum of perfect square on throwing a pair of dice. Perfect square क्या होते हैं, जैसे, अ, वन का परफेक्ट स्क्वायर होता है वन, टू का होता है, अ, फोर, थ्री का होता है नाइन। इससे जो वन, फोर और नाइन ये जो चीज़ें आ रही है इसको हम कहते हैं परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख लेंगे कि परफेक्ट स्क्वायर सम में क्या-क्या होते हैं। देखिए सम की रेंज क्या है, टू से लेके ट्वेल्व तक की। तो पर पहला जो सबसे पहला परफेक्ट स्क्वायर है यानी कि नंबर वन, वो तो इसमें आएगा नहीं। तो इसमें कौन-कौन से परफेक्ट स्क्वायर आएंगे, एक आएगा टू का स्क्वायर जो कि होता है फोर, और एक आएगा थ्री का स्क्वायर जो कि होता है नाइन। फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, पर दो डाइस फेंकने पे मैक्सिमम सम क्या आता है, मैक्सिमम सम आता है ट्वेल्व, इसलिए हम सिक्सटीन तक जा नहीं सकते। तो हमारे पास यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर्स आ गए फोर और नाइन। फोर है यू कर्व के लेफ्ट साइड में, नाइन है यू कर्व के राइट साइड में। इस एग्जाम्पल से आपका यू कर्व का सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो अब हमें निकालना है नंबर ऑफ इवेंट्स यानी कि अकरेंस। तो अकरेंस फोर के लिए क्या होगी, अकरेंस फोर के लिए होगी सम माइनस वन, क्योंकि लेफ्ट साइड में हम सम माइनस वन करते थे, राइट साइड में हम थर्टीन माइनस सम करते थे। तो ये है लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट साइड में जब हमने सम माइनस वन का कॉम्बिनेशन लगाया तो हमारे नंबर ऑफ इवेंट्स फोर के लिए आ गए थ्री, अब हम बात करेंगे नाइन, जो सम हमारा आ रहा है नाइन, उसके नंबर ऑफ इवेंट्स का। तो नाइन आता है यू कर्व के राइट में, और राइट के लिए ट्रिक थी थर्टीन माइनस सम, यानी कि थर्टीन माइनस नाइन। जब आप थर्टीन में से नाइन माइनस करोगे तो नाइन जो हमारा सम है उसके लिए नंबर ऑफ इवेंट्स आ जाएंगे फोर, और इन दोनों को हम कर लेंगे ऐड। तो हमारे टोटल अकरेंस यानी कि टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए सात। किसके लिए? जब हमें सम चाहिए होता है परफेक्ट स्क्वायर्स का, तो हमारा नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए सात, और टोटल आउटकम तो हमें पता ही है सिक्स का स्क्वायर होगा क्योंकि दो डाइस फेंके हैं, तो सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, और हमारी PROBABILITY ऑफ इवेंट आ गई सेवन बाई थर्टी सिक्स, यानी कि number of events divided by total outcome. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है find the PROBABILITY of getting a sum as prime number on throwing a pair of dice. तो मैंने आपको बताया प्राइम नंबर क्या होते हैं। प्राइम नंबर वो होते हैं जो वन से या फिर खुद से डिवाइड हो सकते हैं। उसके अलावा अगर वो किसी भी एक नंबर से भी एक्स्ट्रा वो डिवाइड हो गए ना तो वो कॉम्पोजिट नंबर बन जाते हैं, वो प्राइम नंबर नहीं रहते। तो अब इन्होंने कहा है कि हमें जो जब हमने दो डाइस हवा में फेंके तो जो उनका रिजल्ट आया उसका सम होना चाहिए भाई प्राइम नंबर। तो प्राइम नंबर कौन कौन से होते हैं? टू, थ्री, फाइव, सेवन, इलेवन। तो अब हम एक एक करके इनके नंबर ऑफ इवेंट्स निकालना शुरू करेंगे। टू है हमारे यू कर्व के लेफ्ट साइड, यानी कि सम माइनस वन, यानी कि टू माइनस वन करेंगे, हमारे पास नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए टू के लिए वन। सिमिलरली थ्री पे भी सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा, थ्री माइनस वन आ गया हमारे पास टू, और फाइव पे भी सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा, फाइव माइनस वन आ गया हमारे पास फोर। अब सेवन के लिए आप दोनों साइड के फॉर्मूले अप्लाई कर सकते हो, सेम ही रिजल्ट आएगा। अगर आप सेवन पे सम माइनस वन अप्लाई करोगे तो सेवन माइनस वन आ जाएगा सिक्स। वहीं आप अगर सेवन पे थर्टीन माइनस सम अप्लाई करोगे तो थर्टीन माइनस सेवन भी सिक्स ही आएगा। तो सम सेवन के लिए दोनों तरफ से सिक्स ही आएगा। तो हमारे पास सेवन के लिए आ गया सिक्स, और इलेवन है यू कर्व के राइट साइड पे, यानी कि थर्टीन माइनस इलेवन आ गया टू। इन सबको हम ऐड करेंगे तो हमारे नंबर ऑफ इवेंट्स आ जाएंगे फिफ्टीन। अब हमने दो डाइस उछाले हैं तो सिक्स का स्क्वायर आ गया थर्टी सिक्स, हमारी PROBABILITY ऑफ इवेंट आ गई फिफ्टीन बाई थर्टी सिक्स, जिसको हम रिड्यूस करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर आएगा फाइव बाई ट्वेल्व। अब लास्ट क्वेश्चन है जो कह रहा है find the PROBABILITY of getting two six and one four on throwing three die. जब डाइस का प्लूरल हो जाता है तो उसको हम डाई कहते हैं, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में कहा गया है कि तीन डाइस हमने फेंकी, दो में सिक्स आना चाहिए, एक में फोर आना चाहिए, तो ये कितनी बार हो सकता है। तो हमने सबसे पहले देखा कि दो में सिक्स और एक में फोर कैसे कैसे आ सकता है। जब फर्स्ट डाइस पे सिक्स आए, सेकंड पे सिक्स आए, थर्ड में फोर आए। दूसरा इवेंट एक हो सकता है कि फर्स्ट डाई पे सिक्स आए, दूसरे में फोर आए और तीसरे डाई में सिक्स आए।
वैसे ही थर्ड इवेंट हो सकता है कि फर्स्ट डाई पे फोर आए, सेकंड डाई पे सिक्स आए और थर्ड डाई पे सिक्स आए। ये तीन इवेंट्स हैं जिनमें दो सिक्स और फोर अकर कर सकते हैं। तो हमारे पास नंबर ऑफ इवेंट्स आ गए तीन। अब हमारा टोटल आउटकम्स क्या होगा, सिक्स का क्यूब। क्यों? क्योंकि इसमें तीन डाइस हैं, ठीक है। तो सिक्स का क्यूब होता है टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन। तो हमारे पास न्यूमिनेटर भी आ गया PROBABILITY ऑफ इवेंट का, डिनोमिनेटर भी आ गया, तो फाइनल आंसर आ गया हमारा वन बाई सेवेंटी टू। तो इसी के साथ हमारा PROBABILITY पार्ट टू जो कि डाइस पे बेस्ड था और PROBABILITY का सबसे आसान पार्ट था, वो होता है आज ख़त्म। नेक्स्ट वीडियो में हम आएंगे कंसेप्ट ऑफ कार्ड्स को लेके। तब तक अपने PROBABILITY के फर्स्ट और सेकंड पार्ट को अच्छे तरीके से स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा चैप्टर है, पर आप इसे जितना रिवाइज करेंगे उतना आपका ये बेटर होता जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.